Hello class, my name is Ankit Kumar. I welcome you all in our YouTube platform channel. इस सेशन में हम कुछ GENERAL AWARENESS के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। हर दिन हम आपके साथ 11:15 पे जो nvs का एग्जाम होने वाला है नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए, तो इसके लिए देखो हम हर दिन GENERAL AWARENESS के कुछ क्वेश्चन लेके आते हैं और ये क्वेश्चन जो है आपको डिफरेंट जो मल्टीपल एग्जाम्स है, चाहे वो स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, उन सब में भी ये कहीं ना कहीं आपको हेल्पफुल साबित होंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करें आज का सेशन। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल देखिए, आपसे पूछा जा रहा है which dance perform by Buddhist to ward off evil spirits in a dance form of Himachal Pradesh. बुद्धों द्वारा बुरी आत्माओं को दूर करने के लिए किया जाने वाला नृत्य हिमाचल प्रदेश में जो होता है उसे हम किस नाम से जानते हैं? देखो एक चीज समझो आप, जो बुद्धिस्ट में ये इविल प्रैक्टिस को जो हटाने की जो बात की गई है ना, ये आपको जो तांत्रिज्म है, बुद्धिज्म का एक स्कूल है जो तिब्बत वाला है, जो तिब्बतन स्कूल है ना बुद्धिज्म का, उसके अंदर ये आपको देखने को मिलता है। इसको तांत्रिक स्कूल ऑफ बुद्धिज्म भी कहते हैं, येलो सेक्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो हिमाचल प्रदेश में जो ये येलो सेक्ट है वो कौन सा, अ, डांस परफॉर्म करते हैं? क्या होगा आपका राइट आंसर? तो देखो इसको छाम डांस कहते हैं। ठीक है, जो नाट्य लिखा हुआ है, तो आप हमें ये बताइए कि नाट्य शास्त्र को लिखा किसने था? देखो नाट्य शास्त्र है जिसके अंदर क्लासिकल डांसेस की बात की गई है, तो किसने नाट्य शास्त्र लिखा था? आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो गाड़ी की। ये कौन सा फेस्टिवल होता है, थोड़ा इसको बताइए जरा मुझे। ये क्या एक हार्वेस्टिंग, आई थिंक ये हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है ना, न्यू ईयर, अ, समथिंग कुछ वहां पे उसको सेलिब्रेट किया जाता होगा अशोक जी। ठीक है, तो अगर नाट्य शास्त्र की बात करें तो नाट्य शास्त्र किसने लिखा है? तो वो लिखा था भरत मुनि ने। और इसी के अंदर जो है आपको क्लासिकल डांसेस वगैरह यहीं पे आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, अगले सवाल पे चले।
The Musi and Bhima are tributaries of which river? देखो ये आपके रीजन से ही रिलेटेड है। आपसे पूछा गया है कि जो मूसी और भीमा है ये किसकी ट्रिब्यूटरी है। देखो मूसी हो गई, भीमा हो गई, इसके साथ साथ अगर हम बात करें किसकी होगी? बिल्कुल सही, क्या बात है, रितु ने आंसर किया है कृष्णा, बिल्कुल सही है। देखो माल प्रवाह है, भीमा है, तुंगभद्रा है, ये सब किसकी है? कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। आगे चले, इस क्वेश्चन को देखो, the Malimath committee report deals with. Malimath समिति की रिपोर्ट निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? Judiciary delay, textile sector reform, criminal justice system reform और स्टॉक मार्केट रिफॉर्म। किससे रिलेटेड होगा ये बताइए, इसका आंसर कीजिए, किससे रिलेटेड होगा ये? अच्छा, आपके घर के बाजू में है कृष्णा रिवर, क्या बात है, चलिए अच्छी बात है। राइट आंसर कीजिए इसका, क्वेश्चन नंबर थ्री का बताइए क्या होगा इसका आंसर। देखो आर्टिकल 124 के बारे में आपने सुना होगा, आर्टिकल 124 किसके बारे में बात करता है बताइए, क्या होगा इसका राइट आंसर बताइए जल्दी से। द मलीमथ कमेटी किससे रिलेटेड है? ये किससे रिलेटेड होगा? ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए इस सवाल को देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए, बिल्कुल सही, सुप्रीम कोर्ट से। और बेसिकली इम्पीच, इम्पीचमेंट मोशन के बारे में थोड़ा बहुत वहां पे जो है ना, इम्पीचमेंट के ऊपर जब ये कमेटी बैठी थी तो इसमें इम्पीच करने की बात की गई थी वहां पे। क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए, who attacked and looted the famous Somnath temple in 1026 AD? किसने लूटा था इसमें से? मोहम्मद गोरी, गजनी, नादिर शाह और चंगेज खान। किसने लूटा था? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर कीजिए, किसने लूटा था? बिल्कुल सही, क्या होगा? महमूद ऑफ गजनवी, ठीक है। अच्छा, मोहम्मद गोरी की बात करें तो मोहम्मद गोरी कौन था, किस बैटल से रिलेट करता है मोहम्मद गोरी? बिल्कुल सही है, गजनी सही है। मोहम्मद गोरी के, के बारे में बताइए कि किस बैटल से ये रिलेट करेगा। पृथ्वीराज चौहान के बीच में झगड़ा होता है, बिल्कुल सही, क्या हुआ? बैटल ऑफ तराइन। देखो दो बैटल हुआ था, फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन कब हुआ था? 1191 में होगा, देन 1192 में सेकेंड बैटल होगा। और यहीं से आपको देखने को मिलेगा कि मोहम्मद गोरी जो है दिल्ली का सुल्तान बन जाता है।
जीएसटी को लेके बहुत सारी बातें हुई है। देखो, which country was the first to implement GST? Good and service tax लगाने वाला पहला कंट्री कौन सा था? बताइए कौन सा था? क्या बात है, बिल्कुल सही। देखो सबसे पहले फ्रांस लगाएगा, फिर यूके लगाएगा। 1954 में जो है फ्रांस जीएसटी लेके आता है। अच्छा, जीएसटी की बात करें तो किस आर्टिकल के अंदर जीएसटी मेंशन्ड है? देखो मैं आपको हिंट देता हूं, आर्टिकल 280 के अंदर फाइनेंस कमीशन मेंशन्ड है। तो जीएसटी आपको कहां पे देखने को मिलता है? आर्टिकल 101? नहीं नहीं नहीं, आर्टिकल 279 ए के अंदर आपको जीएसटी देखने को मिलेगा। 101 में आपको कहां पे जीएसटी देखने को मिलता है? आपने गेस वर्क किया यहाँ पे क्या? आर्टिकल 101 में कहां जीएसटी देखने को मिलता है? श्योर हो आप इस बारे में? अच्छा, अमेंडमेंट की बात की जा रही है, हाँ ठीक है, चलिए अमेंडमेंट के हिसाब से आप सही हो, बिल्कुल सही। तो वहां पे आपको अमेंडमेंट लिखना चाहिए था ना, ना कि आर्टिकल। आपने लिखा है आर्टिकल 101, तो मैं भी कंफ्यूज हो गया कि ऐसा कैसे हो सकता है। चलिए सवाल को देखिए, Which of the following is mined in Badam Pahad mines of Orissa? Orissa के बादाम पहाड़ खदानों में निम्नलिखित में से किसका खनन किया जाता है? बताइए, चार ऑप्शन है आपके पास, किसका खनन किया जाता है? क्या होगा? बिल्कुल सही। देखो ये हो गया मयूरभंज है, कोइंजार है, ये सब जो है आपके माइंस। यहाँ क्या मिलेगा आपको? हेमेटाइट आपको देखने को मिलेगा। अगर आपसे ये पूछा जाए कि इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा बॉक्साइट आपको कहाँ पे मिलता है, सबसे ज्यादा बॉक्साइट किस स्टेट के अंदर आपको देखने को मिलता है, कौन प्रोड्यूस करता है इसको, तो आपका आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा बॉक्साइट को प्रोड्यूस करता है। और मध्य प्रदेश में भी, मध्य प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है बालाघाट, वहां से हमें सबसे ज्यादा बॉक्साइट देखने को मिलते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं, इस सवाल को देखिए। Sundari, a well known species of tree is found in. सुंदरी पेड़ों की एक प्रसिद्ध प्रजाति है जो कहाँ पाई जाती है? बताइए कहाँ पाई जाएगी ये? Tropical rain forest, Himalayan mountain, mangrove और ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट। सेवन का क्या होगा? बिल्कुल सही, क्या होगा? ट्रॉपिकल डिसी सॉरी मैनग्रोव फॉरेस्ट। और ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है सबसे ज्यादा? वेस्ट बंगाल, बिल्कुल सही है। कहाँ है? सुंदरवन डेल्टा रीजन।
और अगर देखो सुंदरबन डेल्टा रीजन की हम बात करें ना, तो इंडिया के पास ओनली अप्रॉक्स 40% के आसपास जो एरिया है वो इंडिया के पास है। रेस्ट 60% जो है वो किसके पास हो जाता है? बांग्लादेश के पास आ जाता है, ठीक है। और ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्रा का जो, अ, एडजॉइनिंग है ना, ये जो गंगा और ब्रह्मपुत्रा मिलके इस डेल्टा का फॉर्मेशन करती है। यहाँ पे आपको रॉयल बंगाल टाइगर एबंडेंट दिखते हैं, सबसे ज्यादा रॉयल बंगाल टाइगर यहीं पे देखने को मिलते हैं। बताइए, the Tata iron and steel company TISCO was established by Dorabji Tata in which year? कब किया गया था बता सकते हैं? कब किया गया था? देखो ये प्री इंडिपेंडेंट है, कब किया गया था? तो 1907 में किया गया था, बिल्कुल सही हो आप। अच्छा 1919 है यहाँ पे टाइम दिया गया, इससे कुछ आपको याद आ रहा है? कोई भी हिस्टोरिक इवेंट जो 1919 से आपको याद आ रहा होगा, और कोई एक हिस्टोरिक इवेंट बताइए जो 1911 से आपको याद आ रहा होगा। देखो 1919 में हमने क्या देखा था? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म देखा था, और इसके अंदर जो है बाइकैमरल सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था, बिल्कुल सही। और 1911 में हमने क्या देखा था? क्या बात है, सारा का सारा ही कहानी बता दिया, रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग। 1911 में हमने क्या देखा था? यहाँ पे देखो अनाउंस हो जाती है कि दिल्ली, अ, जो दरबार है ना वो अब दिल्ली में लगेगी। किसी ने लिखा है दिल्ली कैपिटल चेंज, क्या बात है, बहुत सही जा रहे हो आप लोग। चलिए इस क्वेश्चन को देखिए। Who was the first female director general of police in Puducherry? कौन बनी थी पहली पुलिस महानिदेशक बताइए? अभी रिसेंटली ये न्यूज में आई थी, बताइए कौन बनी थी? बिल्कुल आप थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूज होते हुए दिख रहे हैं। आपने बोला किरण बेदी। किरण बेदी जो थी ना, किरण बेदी ने क्या किया था कि ये फर्स्ट आईपीएस बनी थी 1975 में। अगर आप देखोगे तो ये फर्स्ट आईपीएस बनी थी। सबसे पुडुचेरी के अंदर फर्स्ट फीमेल डायरेक्टर जनरल कौन बनी, ये आपसे पूछा गया है। बिल्कुल सही, क्या होगा? सुंदरी नंदा ये बनी थी, ठीक है। आगे चले, अभी इनके बारे में, किरण बेदी के बारे में पूछ लेता है कि ये किस साल सेलेक्ट हुई थी। ये क्वेश्चन जो है ना मैंने कई बार देखा है। Which of the following element is a metalloid? उपधातु कौन सा है इसमें? देखो टीन, बिस्मुथ, सिलिकॉन, फास्फोरस। उपधातु इसमें से कौन सा होगा?
देखो बोरन, सिलिकॉन ये सब जो होता है ना, ये उपधातु की ही कैटेगरी में आता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही, क्या होगा? सिलिकॉन, ठीक है। फास्फोरस का फॉर्मूला क्या होता है? वो सिलिकॉन, बिल्कुल सही है। अच्छा ये बताओ, जो टिन है, इंडस वैली सिविलाइजेशन वाला फेज आपको याद होगा, तो उस फेज के बारे में बताइए कि टिन हम कहाँ से आ, मतलब इंपोर्ट करते थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम पे हम ये टिन जो है ये कहाँ से इंपोर्ट करते थे? नहीं, ईरान नहीं, हम अफगानिस्तान से करते थे, ठीक है। अफगानिस्तान वाले रीजन से हम क्या करते थे, हिंदू कुश वाले रीजन, आसपास के रीजन से हम क्या करते थे, टीन को वो करते थे, ठीक है। चलिए इसको देखिए, methyl isopropane is an isomer of methyl propane जो है ये एक आइसोमर है, किसका आइसोमर होगा बताइए, किसका आइसोमर होगा ये? देखो मिथाइल वाला जो ग्रुप होता है ना, ये सी एच थ्री वाला जो ग्रुप आप देखते हो, ये मिथाइल वाला ग्रुप होता है। तो मिथाइल प्रोपेन अगर बात की गई तो मिथाइल प्रोपेन क्या होगा? क्या बात है, बिल्कुल सही रितु ने जवाब दिया है, एन ब्यूटेन, बिल्कुल सही है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखिए। According to the economic intelligence unit, अच्छा ये इस क्वेश्चन को छोड़ दीजिए क्योंकि ये जो है ना थोड़ा सा ओल्ड क्वेश्चन हो गया। हाँ इसको देख लेते हैं। आपसे पूछा गया है वाडियार डायनेस्टी के बारे में और ये पूछा गया कि ये कहाँ से रूल करते थे। देखो जो वाडियार डायनेस्टी है ना, ये 1950 तक रही थी, ये यादवों की डायनेस्टी थी और 1950 में इसको इंडिया में मिलाया गया था, ठीक है। नहीं देखो वो एन प्रोपेन नहीं होगा, वो एन ब्यूटेन होगा, ठीक है। उसको आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर के अंदर बोला जाता था। इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए कि वाडियार डायनेस्टी जो है, वाडियार डायनेस्टी कहाँ पे रूल करते थे, जल्दी से इसका आंसर कीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का क्या होगा? अब पटना में नहीं, यादव है तो बिहार यूपी से इसको कनेक्ट मत कीजिए। देखो यादव जो है ना वो साउथ के यादव से बहुत प्रोमिनेंट रहे हैं, स्पेशली जो हम यहाँ पे अगर बात करें तो 1399 से लेके 1950 तक का जो टर्म है, टाइम है ना, इस समय ये वादियार डायनेस्टी बहुत फेमस थी साउथ इंडिया के अंदर आपको देखने को मिलेगी। क्या बात है, अशोक देसाई जी ने बिल्कुल सही बोला है, कौन सा होगा वो? मैसूर। मैसूर से आपको याद आया होगा एक नाम, टीपू सुल्तान। आप मुझे कमेंट में ये बताइए कि टीपू सुल्तान की डेथ कब होती है। चलो मैं हिंट दे देता हूं, सब्सिडरी अलायंस का फॉर्मेशन होता है, उसके बाद फाइट होती है फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर, जहां पे टीपू सुल्तान की डेथ होती है। Triple one nine, eleven ninety nine में कैसे होगा वो? आपने 1199 लिखा है, 1100 में थोड़ी था वो। नहीं देखो वो 1799 था। कोई 100 साल पीछे चले गए, कोई 600 साल पीछे चले गए। चलिए इस क्वेश्चन को देखिए। Name the first ever जज of Supreme Court against whom the motion of impeachment was introduced in the parliament in independent India. देखो दो बार ऐसा हुआ है, एक बार सुप्रीम कोर्ट के लिए हुआ है, एक बार हाई कोर्ट जज के लिए भी हुआ है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के कौन से जस्टिस थे? अच्छा केवल 99 याद था, तो 16 कैसे होगा? ये देखो ना कि मैंने आपको बोला सब्सिडरी अलायंस आया था, लॉर्ड वेलेस्ली आया था, तो 1699 को ज्यादा ही पुराना आपको नहीं दिख रहा है, बहुत ज्यादा ये हो गया ना। तो एक गेस वर्क अगर 1799 होता तो आप सही कर लेते। क्या होगा इसका राइट आंसर? बिल्कुल सही, कौन से होंगे? जस्टिस रामास्वामी। देखो हालांकि क्या है ना कि इम्पीच अभी तक किसी को किया नहीं गया, मोशन भले लाया गया लेकिन इम्पीचमेंट बहुत कम हमें देखने को मिला था। एक हाई कोर्ट के जज को हमने देखा था इससे पहले कि एक बार इम्पीच किया गया था। और अगर हम प्रेसिडेंट की बात करें तो आज तक एक भी ऐसे प्रेसिडेंट नहीं बने हैं जिसको इम्पीच किया हो गया इंडिया के अंदर, ठीक है। इन मार्च 2019, ओफ चलिए इसको भी हटाइए, एक दो क्वेश्चन जो है ना ये बीच में, ठीक है। ये देखिए जे जे थॉमसन के बारे में पूछा जा रहा है कि he received the Nobel Prize in physics for the discovery of. J J Thomson को जो नोबेल प्राइज मिला था वो किसके लिए मिला था? वो आंसर आपने बिल्कुल सही दिया है।
कि प्रमोद सावंत जो थे उनको मिला था। चलिए इसका बताइए क्वेश्चन नंबर 16 का क्या होगा? क्या होगा? इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की थी, इसीलिए इनको दिया गया था। अच्छा, कल हमने देखा था न्यूट्रॉन्स के बारे में, तो न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी किसने की थी? देखो 1935 में उस साइंटिस्ट को नोबेल प्राइज भी मिला था। तो न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी कौन करेंगे? नहीं, मैंने सोलर इक्लिप्स देखा नहीं। बिल्कुल सही, क्या है? चैडविक करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ से जाने के बाद, यहाँ तो मैं दो घंटे आपको पढ़ाता हूँ, उसके बाद यहाँ से जाने के बाद मुझे कुछ और चीजें देखनी होती है, बाकी इंस्टीट्यूट भी है, मुझे यूपीएससी के लिए भी रिकॉर्ड करना पड़ता है, तो मेरे पास टाइम नहीं मिल पाता कि मैं ये सब देख पाऊँ। हाँ, न्यूज में जो चीजें आती है उसको तो मैं थोड़ा देख लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर 17 का देखिए, Which queen died fighting Mughal armies while defending Garha Katang in 1564? कौन सी थी ये? किसी ने सी आंसर किया है? रुद्रमा देवी। क्वेश्चन नंबर 17 का बताइए। देखिए ये गोंडवाना की रूलर थी जो रानी दुर्गावती है ना। अगर आप मध्य प्रदेश का कोई भी एग्जाम दोगे, इवन मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, इन रीजन्स में इनका नाम बहुत फेमस है। गोंडवाना रूलर थी जिनकी डेथ कहाँ पे 1564 में हो जाती है, ठीक है। अवंती बाई की एक टर्म यहाँ पे नाम दिया गया अवंती बाई, ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये आपको जबलपुर वाले रीजन में देखने को मिलती है। आज गुड़ी पाड़वा भी है, क्या बात है। चलिए उसकी भी आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। गुड़ी पाड़वा वैसे जो मराठी कम्युनिटी होती है उनका न्यू ईयर होता है। अगर रितु को नहीं पता है तो चलो ये मैं उनको बता देता हूँ। हमारे कुछ फ्रेंड थे तो चलता रहता था, खैर अब तो सबसे दूर हो गए तो फिर क्या कर सकते हैं। Which gas is in solid state is also known as dry ice? किसको बोला जाता है ड्राई आइस? 18 का किसी ने बी आंसर किया, बिल्कुल सही, क्या बात है। जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होता है ना, इसको ड्राई आइस भी बोला जाता है। अच्छा, नाइट्रोजन का कोई मुझे एटॉमिक नंबर बताएगा यहाँ पे? नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है? ऑक्सीजन का, हाइड्रोजन का, किसी का बता दो, एटॉमिक नंबर आप बता दो।
नाइट्रोजन का कितना होगा? सेवन होगा। ऑक्सीजन का कितना? एट। अच्छा, आपने सेवेंटी एट इसीलिए लिख दिया, ये ट्वेंटी वन किसने लिखा है? देखो ऑक्सीजन का आठ होता है और इसका वेट देखा जाए ना तो एटॉमिक वेट सिक्सटीन होता है, ठीक है। इसे कंफ्यूज मत होइए, नंबर मैंने पूछा था, मैंने वेट नहीं पूछा था, उसका मास मैंने नहीं पूछा था। चलिए इसको देखिए, the property of catenation is predominant in, श्रृंखलन का गुण सबसे ज्यादा किसमें पाया जाता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर कीजिए, क्या होगा इसका राइट आंसर? कहां पे सबसे ज्यादा पाया जाएगा? श्रृंखला सबसे ज्यादा पेयर्स आपको कहां बनते हुए दिखते हैं? नहीं, सिलिकॉन कैसे होगा? सिलिकॉन अब आप कॉपी मत कीजिए, पहले आया था सिलिकॉन का क्वेश्चन, ठीक है। देखो कार्बन जो होता है ना, सबसे ज्यादा श्रृंखलन जो होता है वो कार्बन का देखने को मिलता है। आप देखो ना कि मोस्टली जो कंपाउंड बने आपको देखेंगे वो भी आपको क्या कार्बन के ही कंपाउंड देखने को मिलते हैं, ठीक है। एक दो क्वेश्चन तो थोड़ा थोड़ा गलत होगा। अब यहाँ पे टोडा के बारे में बोला गया है कि ये एक तरह का मार्शल आर्ट है, यहाँ पे डांस फॉर्म लिख दिया गया है, ये एक तरह का मार्शल आर्ट है। कहाँ पे आपको किस स्टेट के अंदर देखने को मिलता है? सिक्किम, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कहाँ पे आपको देखने को मिलता है बताइए, बताइए इसके बारे में, कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा? बिल्कुल सही, हिमाचल प्रदेश जिसने आंसर किया बिल्कुल सही किया है। देखो एक तरह का मार्शल आर्ट है, ऐसा माना जाता है कि जो टोडा मार्शल आर्ट है ना, जो, अ, महाभारत का फेज चला था, तो उस महाभारत के फेज में जो, अ, हथियार यूज हुए थे उन्हीं हथियारों के साथ यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। अच्छा यहाँ पे थोड़ा है, अगर मैं आपको पूछूं कि टोडा एंड कोटा ये दोनों ट्राइब्स के नाम है, टोडा एंड कोटा, ये आपको कहां पे देखने को मिलेंगे? अगर मैं ट्राइब्स की बात करूं, टोडा और कोटा ट्राइब्स की, तो ये आपको कहां पे देखने को मिलेंगे? क्या बात, बिल्कुल सही। देखो कोटा भी एक ट्राइब है, टोडा भी, ये दोनों तमिलनाडु में देखने को मिलता है। बिल्कुल सही, बहुत सही जा रहे हो अशोक जी आप, ठीक है। आगे चलते हैं, इस क्वेश्चन को देखिए। ओह, ये भी वही चीज हो जाता है बीच बीच में, पता नहीं।
चलो इसको देख लो। Who is the founder of Facebook? Facebook के संस्थापक कौन है? इसका आंसर कर दीजिए, कौन है फेसबुक के फाउंडर? 24 का क्या आंसर होगा? क्या होगा? बिल्कुल सही, मार्क जुकरबर्ग। हालाँकि फेसबुक की भी कंडीशन ऐसी हो गई कि इसके भी बिकने के हालात आ गए। और अभी रिसेंटली आपको पता होगा कि जो स्पेस एक्स के जो फाउंडर हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया है कि वो अपना एक एक्स मेल बना रहे हैं। जैसे जीमेल आप यूज करते हो ना, तो जीमेल के जगह पे वो एक्स मेल बना रहे हैं। तो गूगल की तो लगने वाली है अब वहां पे। The Indian National Association was established in 1876 in Calcutta by Indian National Association की अगर हम बात करें ना, तो देखो 1876 में इसका फॉर्मेशन होता है। ये क्या करेगा कि 1885 में जब आईएनसी का फॉर्मेशन होगा तो ये उसी का पार्ट बन जाता है, ठीक है। तो बताइए कि कौन थे इसके फाउंडर्स? अच्छा हाँ, अंबानी की शादी से याद आया, देखो कि 10 दिन के लिए, 10 दिन के लिए क्या किया गया कि जामनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना दिया गया। और यहाँ पे जो सबसे फनी इंसिडेंट क्या था कि अनंत अंबानी ने एक घड़ी पहन रखी थी जिसकी कीमत करीब करीब छह साढ़े छह करोड़ है। तो जो मार्क जुकरबर्ग की वाइफ थी वो काफी ज्यादा इंप्रेस हुई कि मतलब कैसे ऐसे पॉसिबल है कि इंडिया के अंदर कोई इंसान इतना महंगा घड़ी पहन के बैठा हो। आपने वीडियो देखा होगा, वो बार-बार उसको देख रहे थे। क्या होगा 25 का राइट आंसर? देखिए सुरेंद्र नाथ बनर्जी एंड आनंद मोहन बोस, इन दोनों ने मिलके, एक तो आनंद मोहन बोस हो गए प्लस सुरेंद्र नाथ बनर्जी, इन दोनों ने मिलके क्या किया था कि इंडियन नेशनल एसोसिएशन का फॉर्मेशन किया था 1876 में। उसके बाद हम देखते हैं कि जब आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन होता है 1885 में एओ ह्यूम के द्वारा, तो फिर ये एसोसिएशन, एसोसिएशन जो है ना आईएनसी में मर्ज हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। Which of the following destroy the ozone layer? देखो ओजोन भी, भी जो है ना वो दो जगह पाया जाता है, एक तो स्ट्रेटोस्फेयर में पाया जाता है और एक कहां पे पाया जाता है ट्रोपोस्फेयर में। जो ट्रोपोस्फेयर में ओजोन पाया जाएगा इसको हम बैड ओजोन कहते हैं, क्योंकि ये ग्रीन हाउस गैसेस, अ, की तरह, ये एक तरह ग्रीन हाउस गैस का काम करेगा। और जो स्ट्रेटोस्फेयर में ये गुड ओजोन कहलाता है, ठीक है। इसका आंसर कीजिए क्या होगा।
रितु आप मात खा गई, इसका राइट आंसर होगा क्लोरीन। वाटर प्यूरिफिकेशन में देखो क्लोरीन एक ऐसी चीज है ना जिसको हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं अपने डे टू डे बेसिस पे, जैसे वाटर प्यूरिफिकेशन में भी यूज करते हैं। जो आप फॉर्म देखते हो सेव करने के लिए उसके अंदर भी ये मेंशन रहता है। आपके टूथपेस्ट में भी फॉस्फोरस वो उसके साथ ये आपको देखने को मिलता है। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? क्लोरीन। इसको देखिए, who founded and named the science of electromagnetism? विद्युत चुंबकत्व विज्ञान की स्थापना और नामकरण किसके द्वारा की गई थी? तो किसके द्वारा की गई थी बताइए। देखिए आपने एम्पियर का नाम सुना होगा, एक नाम आता है एंडी मरे एम्पियर। ये फ्रेंच फिजिसिस्ट और मैथमेटिशियन थे। तो कहीं पे आपको उनका नाम दिख रहा है? ये देखो यहाँ पे दिख रहा है, इन्होंने ही इसकी खोज की थी। आप लोग फेराडे फेराडे चिल्ला रहे हैं। चलिए इसको देखिए, who was the first Muslim ruler whose empire covered almost whole of the India up to its extreme south? कौन करेगा बताइए जरा। देखो जो साउथ का एक्सपेडिशन हमने यहाँ पे देखा था, बिल्कुल सही, कौन करेगा? अलाउद्दीन खिलजी करेगा। देखो 1290 से लेके 1320 तक 30 साल का टर्म होता है खिलजी डायनेस्टी का। तो जो जलालुद्दीन खिलजी हैं पहले ये गद्दी पे बैठेंगे, देन अलाउद्दीन खिलजी बैठेगा। जो दाग सिस्टम था, ब्रांडिंग ऑफ हॉर्स, उस अलाउद्दीन खिलजी ने स्टार्ट किया। अलाउद्दीन खिलजी को इसके मार्केट रिफॉर्म के लिए बहुत ज्यादा जाना जाता है। आप ये बताइए कि जितने भी साउथ एक्सपीडिशन हुए थे उसमें जो इसका कमांडर इन चीफ था वो कौन था? अलाउद्दीन खिलजी का। आपने खिलजी वाला वो पद्मावत मूवी भी देखा होगा, उसमें भी उसका नाम आता है। हालाँकि उसमें गलत दिखाया गया कि एज ए गिफ्ट उसने दिया गया था उसको। क्या नाम था? बिल्कुल सही, मलिक कफूर। देखो मलिक कफूर का जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है वो क्या है कि जब ये लोग ये साउथ की तरफ जाते रहते हैं ना, तो बीच रास्ते में इनको गुजरात पड़ता है। तो गुजरात पे अटैक नहीं करना था, लेकिन इनको डर था, अलाउद्दीन खिलजी को ये डर लगा कि अगर हम रिटर्न होते समय कहीं इन लोगों ने एक अलायंस बना के हम पे कब्जा कर लिया तो क्या होगा। तो इसीलिए ये क्या करेंगे, सबसे पहले गुजरात को एनेक्स करेंगे, और जब गुजरात को एनेक्स करेंगे तो वहीं पे मलिक कफूर जो है वो इनको दिखेगा। अच्छा, गयासुद्दीन बलबन के बारे में आप कुछ बताओ। गयासुद्दीन बलबन किस डायनेस्टी से बिलोंग करता था ये बताइए। गयासुद्दीन बलबन किस डायनेस्टी से बिलोंग करता था?
स्लेव डायनेस्टी कह लो, ममलूक डायनेस्टी कह लो, सब क्या है एक ही है। गयासुद्दीन बलबन वहीं से बिलोंग करता था। ये पार्ट पता है किसका था? चहलगनी कह लीजिए या चालीसा कह लीजिए, ये चालीसा या चहलगनी का पार्ट हुआ करता था। चहलगनी या चालीसा जो था वो 14 नॉवेल्स का एक ग्रुप हुआ करता था, उसी में एक था बलबन। और ये जब गद्दी पे बैठेगा तो सबसे पहले ये उस 40, अ, ग्रुप ऑफ नॉवेल्स जो था चहलगनी के को डिस्ट्रॉय कर देगा, ठीक है। इसने दो चीज लाया था, सजदा एंड पेबोस का कॉन्सेप्ट। सजदा का मतलब होता था कि आपको झुक के सलाम करना है राजा को, और पेबोस का मतलब होता था कि आपको जो सुल्तान है ना उसके फिट को किस करना है, उसके पैरों को चूमना है, ठीक है। आगे चले, बांदीपुर नेशनल पार्क के बारे में आपसे पूछा गया है, कहाँ पे ये लोकेटेड है बताइए। बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है? कर्नाटका, केरला, गुजरात या सिक्किम? कहाँ पे देखने को मिलेगा ये आपको, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही, कहाँ पे देखने को मिलेगा? कर्नाटका में। देखो बांदीपुर जो है ना नेशनल पार्क के साथ साथ एक टाइगर रिजर्व भी है, और इसको टाइगर रिजर्व बनाया कब गया था? तो इसको 1974 में टाइगर रिजर्व बनाया गया था। आपको पता है 1973 में इंदिरा गांधी के टाइम पे प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया था, और उसके बाद ही अगले ही साल इसको प्रोजेक्ट टाइगर के अंदर शामिल कर लिया गया था, ठीक है। अच्छा, केरला के अंदर बहुत सारे वेटलैंड आपको दिखेंगे, एक दो वेटलैंड का नाम आप बता दो। अरे आपका तो घर ही है ना वो, आप तो घूमते रहो वहां पे। केरला के अंदर बहुत सारे आपको वेटलैंड दिखते हैं, तो आप एक दो वेटलैंड का नाम बताइए केरला के अंदर कौन कौन सा है। बिल्कुल सही, और बताइए। पेरियार जो है वो रिजर्व है, चलिए ठीक है आगे चलते हैं। पेरियार जो है उसको बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में माना जाता है, ठीक है। The popular Bagh cave painting are found in, जो बाघ केव है ये आपको कहाँ देखने को मिलता है? देखो जो बाघ केव है ये मध्य प्रदेश के अंदर आपको देखने को मिलेगा, और यहाँ पे जो है आपको सबसे ज्यादा जैनिज्म से रिलेटेड पेंटिंग्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है।
अच्छा, एक यहाँ पे उड़ीसा का जब, अ, बात आया है तो आप मुझे बताइए उड़ीसा में कौन सा ऐसा केव है जिसमें कलिंग किंग खारवेल के बारे में बताया गया है? कलिंग किंग खारवेल के बारे में बताया गया है, बताइए किस केव के अंदर बताया गया है? हाथी गुफा के बारे में आपने सुना होगा, हाथी गुफा केव, उसके अंदर कलिंग किंग खारवेल के 12 साल के रूलिंग को वहाँ पे दर्शाया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 31 देखिए, What is deposited on iron in the process of galvanization? Galvanization की प्रक्रिया में लोहे पर क्या जमा होता है? कॉपर, जिंक, टिन, एल्यूमिनियम, क्या जमा होता है गैल्वेनाइजेशन के प्रोसेस पे? बताइए जल्दी से। दोनों का ऑप्शन आया है जिंक, ठीक है, और बिल्कुल सही है। ये क्या होता है? जिंक चढ़ाया जाता है। आगे चलते हैं। ये बताइए गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस में क्या होता है, ये बताइए प्रोसेस क्या है गैल्वेनाइजेशन का। इसी प्रोसेस के थ्रू प्रेजेंट डे में जो देखते हो ना कि जो, अ, मेटल्स को कलर किया जाता है, गर्म करके जो उसको कलर किया जाता है, ये इसी प्रोसेस के थ्रू किया जाता है। अभी कोई बता सकता है क्या होता है? चलिए इसको देखिए। The Badami Chalukyas first had their capital at before they moved it to Badami. आपसे पूछ रहा है कि बादामी में कैपिटल स्थानांतरित करने से पहले चालुक्याओं की राजधानी कहाँ पे थी? मतलब फर्स्ट कैपिटल के बारे में आपसे पूछा गया, तो सबसे पहले कहाँ पे आपको देखने को मिला था, बताइए जल्दी से। क्या होगा 32 का राइट आंसर? किसी ने ए किया है, बिल्कुल सही। क्या होगा? ऐहोल। अच्छा, ऐहोल में आपको एक इंस्क्रिप्शन मिला है। देखो, अगर बादामी शिफ्ट करने की बात करें तो पुलकेशिन वन ने बादामी शिफ्ट किया था, ठीक है। और ऐहोल इंस्क्रिप्शन की बात करें तो ये किसके टाइम पे लिखा गया था? इसको लिखा गया था रवि कीर्ति के द्वारा। तो रवि कीर्ति किसका कोर्ट पोएट था, बताइए जरा। रवि कीर्ति किसका कोर्ट पोएट था? रवि कीर्ति जो था वो पुलकेशिन सेकेंड का कोर्ट पोएट था, ठीक है।
इस क्वेश्चन में बस आप ये देख लीजिए कि आपसे यहाँ तक आप बस क्वेश्चन को यहीं तक रखो, समझो कि वर्ल्ड कौन सा डे है जो कि 22 मार्च को हर साल मनाया जाता है। कौन सा होगा? बिल्कुल सही, क्या होगा? World water day. अगर हम इंडिया के अंदर देखें ना तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है, बिहार दिवस मनाया जाता है। इसी दिन जो होता है ना, बिहार का फॉर्मेशन हुआ था 22 मार्च को, ठीक है। Which of the following ministries implemented the midday meal scheme? Midday meal scheme को कौन सी मिनिस्ट्री इंप्लीमेंट करेगी? बताइए, मिड डे मील स्कीम को कौन सी मिनिस्ट्री इंप्लीमेंट करेगी, कौन सी करेगी, जल्दी से बताइए, गेस कीजिए। मिड डे मील स्कीम को कौन सी मिनिस्ट्री यहाँ पे करेगी? बिल्कुल सही, क्या बात है, ministry of human resource development. मुझे लगा आप लोगों में से कोई एक गेस तो करोगे सोशल वेलफेयर या सोशल जस्टिस पे, लेकिन आपने बहुत सही आंसर किया है। क्या होगा? Human resource development. अच्छा, मिड डे मील स्कीम लाया कब गया था, पता है किसी को? मिड डे मील स्कीम कब लाया गया था? नहीं पता है तो कमेंट कीजिए, गूगल कीजिए, कमेंट कीजिए, जैसे भी कीजिए, मुझे भी नहीं पता है, आप ही को बताना ही है। फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1995, मुझे आइडिया नहीं है, बिल्कुल आइडिया नहीं है, मैं भी गूगल करके देखूँगा फिर पता चलेगा। चलिए 37 का आंसर कीजिए। Which was the first Muslim dynasty that ruled India? कौन सा था पहला मुस्लिम डायनेस्टी? देखो रजिया सुल्तान जो थी ना, ये वर्ल्ड वाइड अगर हम उसकी बात करें ना तो फर्स्ट एंड ओनली, अ, सुल्तान बनी है जो कि एक फीमेल सुल्तान बनी। रजिया के साथ भी उनका जो था अल्तुनिया के साथ उनके प्रेम, अ, संबंध के बहुत चर्चे उस समय देखने को मिले थे। क्या होगा इसका राइट आंसर? Slave dynasty. अगर आपको फाउंडर ऑफ स्लेव डायनेस्टी पूछा जाए तो क्या होगा? वो कुतुबुद्दीन ऐबक होगा। कुतुबुद्दीन ऐबक क्या था? वो था स्लेव किसका? मोहम्मद गोरी का। और इसने जो कैपिटल कहाँ पे ये लेके गया था, तो इसने लाहौर को कैपिटल बनाया था। अगर आपसे पूछा जाए कि दिल्ली सल्तनत का कैपिटल दिल्ली कौन लेके आया, तो क्या होगा आपका राइट आंसर?
बिल्कुल सही, इसने लाहौर से रूल किया था। और दिल्ली सल्तनत के कैपिटल को दिल्ली कौन लेके आया था? तो ये लेके आएँगे आपके इल्तुतमिश, बिल्कुल सही। और अगर हम रियल फाउंडर की बात करें तो रियल फाउंडर भी इल्तुतमिश को ही माना जाता है। अगर हम फर्स्ट सुल्तान की बात करें, रियल सुल्तान की, तो वो भी इल्तुतमिश को ही माना जाता है। क्यों? क्योंकि जो खलीफा होते थे तो खलीफा से जो परमिशन मिला था ना, वो इल्तुतमिश को मिला था, ठीक है। कब से कब तक? तो बारह ट्वेल्व थर्टी के आसपास आपको दिखेगा कि ट्वेल्व थर्टी में डेथ हो जाती है उसकी, और फिर यहाँ पे इल्तुतमिश आएँगे, रूल करेंगे। लोक अदालत, चलिए इसका जवाब दीजिए। Lok Adalat have been created under, Lok Adalat का जो गठन हुआ है किसके तरफ हुआ है? Legal service authority, administration of justice, arbitration and legal conciliation, किसके अंदर आपको देखने को मिला था? क्वेश्चन नंबर 38 का आंसर कीजिए। देखो 1987 में एक एक्ट आया था, लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट, और इसी के थ्रू हमने क्या देखा था, लोक अदालत का फॉर्मेशन किया गया था, ठीक है। अच्छा, लोक अदालत के पास जो पावर होती है वो पावर कौन-कौन सा पावर होता है? क्वेश्चन नंबर 38 का ए होगा रितु। लोक अदालत जो है ना वो लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट 1987 के थ्रू इसको किया गया था। कब? 1987 के थ्रू। मुझे ये बताइए कि लोक अदालत किस केसेस से डील करेगा? सिविल, क्रिमिनल, किस तरह की केसेस से ये डील करेगा? तो देखो जो ओनली सिविल प्रोसीडिंग होती है ना, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ सिविल प्रोसीडिंग आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। क्रिमिनल प्रोसीडिंग के लिए मिनिमम सबऑर्डिनेट कोर्ट का होना जरूरी होता है। और अगर आप देखते हो कि डेथ सेंटेंस सुनाने के लिए मिनिमम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का होना वहां पे जरूरी होता है। जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं या डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, इन दोनों के पास पावर होती है कि किसी को लाइफ इम्प्रिजनमेंट या सेंटेंस सुना सकते हैं, ठीक है। लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे की बात कीजिए, ये देखो कन्याकुमारी से लेके आपको नॉर्थ तक दिखेगा, नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के नाम से भी इसको जानते हैं। जल्दी बताइए लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे कौन सा है इंडिया का? बिल्कुल सही है आपका 44 है। चलिए बताइए कन्याकुमारी से लेके ये नॉर्थ में किसको कनेक्ट करेगा? इसको नॉर्थ साउथ कॉरिडोर कहा जाता है, तो ये किन दो जगहों को कनेक्ट करेगा बताइए जल्दी से। साउथ में तो कन्याकुमारी है, नॉर्थ में क्या होगा?
देखो ये श्रीनगर टू कन्याकुमारी इतना लंबा है ये, ठीक है। कश्मीर नहीं, इट्स श्रीनगर, हाँ कह सकते हैं जे एंड के अगर आप लिख देते तो वो वैलिड ज्यादा होता। कश्मीर एक प्रॉपर रीजन हो जाता है ना। चलिए यहाँ देखिए, who among the following was the slave of Muhammad Ghori, he became the ruler after the death of his master and founded the slave dynasty. कौन होगा इसमें? 41 का क्या होगा आंसर बताइए, क्या होगा? बिल्कुल सही, कुतुबुद्दीन ऐबक। अच्छा देखो, कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करें तो जो कुतुब मीनार आप देखते हो, कुतुब मीनार का जो कंस्ट्रक्शन था वो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा करवाया गया था। जो अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा देखते हो वो भी क्या है, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ही बनवाया गया था। अब एक हिस्टोरिक फैक्ट आप समझो, औरंगजेब को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया है, लेकिन अपने टाइम पीरियड में, 4 साल के टाइम पीरियड में अगर सबसे ज्यादा मंदिरों को किसी ने तोड़ा था तो वो था कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। और यही दिन है कि जब आप अजमेर में जाते हो, जो वहां का दरगाह है ढाई दिन का झोपड़ा के नाम से फेमस, तो उसके मंदिर के ऊपर आपको अभी भी जो हिंदू गॉड गॉडेस के वहां पे पिलर्स के ऊपर इंस्क्रिप्शंस मिलेंगे, पूरा का पूरा इंस्क्रिप्टेड है वो, ठीक है। सबसे ज्यादा, बहुत ज्यादा क्रूएल था ये, इसने बहुत ज्यादा वहां पे तोड़-फोड़ मचाई थी। अब देखिए, एक चार पास के बारे में आपसे पूछा गया है, इनमें से कौन सा है जो सिक्किम को तिब्बत से कनेक्ट करता है? और 1962 में जो वॉर हुआ था उसके बाद इसको दोबारा 2006 में रीओपन किया गया है, कौन सा पार्ट है ये बताइए जल्दी से। नाथुला पास, क्या बात है, मतलब इतना पूरा का पूरा डीप नॉलेज आप लोगों ने रख रखा है, बिल्कुल सही है। क्या होगा? नाथुला पास। अच्छा, ये इंडिया का जो सीनो इंडियन वॉर हुआ था 1962 का, इसके पीछे की वजह क्या थी? मेन, अ, जो रीजन था इसके पीछे क्या था, किसी को पता है? जो इंडो सीनो वॉर हुआ था 1962 में, इसके पीछे का, अ, जो वजह था, मेन, अ, रीजन क्या दिया गया था उसके द्वारा, बताइए क्या रीजन दिया गया था? देखो, जो तिब्बत वाला रीजन है ना, तो तिब्बत को वो अपना ऑटोनोमस स्टेट मानता था, और तिब्बत वाले रीजन में क्या हुआ कि जो दलाई लामा है, दलाई लामा ने इनकार कर दिया कि हम तिब्बत के पार्ट नहीं है।
तो दलाई लामा वहाँ से भाग जाते हैं। दलाई लामा चाइना फ्लीड करके तिब्बत से भाग के क्या इंडिया के अंदर आ जाते हैं। और इंडिया के अंदर वो शरणागत वाला जो कॉन्सेप्ट है ना कि हम शरण देंगे, हमने दलाई लामा को शरण दी, तिब्बत ने बोला, चाइना ने बोला हमसे कि वो हमारा टेररिस्ट है, उसको हमें वापस कर दो, हमने वापस नहीं किया। और यहीं से ये स्पार्क शुरू हुआ और उसके बाद आपको इतना बड़ा वॉर देखने को मिला था। सबसे बड़ा रीजन यही था। बिल्कुल ये साइलम वाला जो था ना, हमने जो दलाई लामा को पनाह दे दी अपने यहाँ पे, ये बहुत बड़ा इशू बन गया था। Who was awarded the Rabindranath Tagore Literary Prize for the novel Solo? किसको दिया गया है? देखो रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी अवार्ड जो है ना बहुत कम लोगों को मिला है, इसीलिए इसके प्रीवियस क्वेश्चंस भी थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो किसको दिया गया है? बिल्कुल सही, राणा दास गुप्ता जी को दिया गया है। ठीक है, आगे चले। The colourful art named Nandana block print which used graceful yet aligned arrangement of motifs on fabric is practiced in Tarapur village of which state? बताइए, ये जो नंदना ब्लॉक प्रिंट है इसको रिसेंटली जीआई टैग भी मिल गया है। नहीं, महाराष्ट्र नहीं है, एक देखिए मैं बताता हूं कि एक नीमच डिस्ट्रिक्ट है, आपको नीमच डिस्ट्रिक्ट दिखेगा कहाँ पे? मध्य प्रदेश के अंदर दिखेगा। ये झाबुआ नीमच जो है ये आपको वहां पे दिखेगा गुजरात के साथ बॉर्डर शेयर करते हुए। कड़कनाथ चिकन का नाम आपने सुना होगा, तो जो कड़कनाथ चिकन है वो नीमच झाबुआ वाले रीजन में ही आपको मिलता है, उसको भी जीआई टैग मिला हुआ है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? मध्य प्रदेश हो जाएगा। अब मुझे बताइए, which of the following does not come under the quaternary sector? Quaternary sector के अंतर्गत इनमें से कौन सा नहीं आएगा? Information technology, mining, manufacturing, fisheries. देखो एलिमिनेट कर दोगे तो इसका आंसर आ जाएगा, बस एक बार आप देख लीजिए। माइनिंग नहीं होगा, मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है? सेकेंडरी सेक्टर के अंदर आता है। माइनिंग हो गया, फिशरीज हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, ये सब प्राइमरी सेक्टर के अंदर आपको दिखते हैं। ओर्स की जो माइनिंग होती है, जो आपका फिश प्रोडक्शन होता है, जो एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर से जुड़ा हुआ, ये सब के सब क्या है? ये प्राइमरी सेक्टर हैं। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा? Information technology.
मैन्युफैक्चरिंग कैसे होगा? मैन्युफैक्चरिंग तो सेकेंडरी सेक्टर है ना। अगर हमारे इंडिया की बात करें, देखो चार सेक्टर होते हैं टोटल। प्राइमरी सेक्टर में बेसिक चीजें आपको दिखेगी एग्रीकल्चर से रिलेटेड, जो माइनिंग होगा, जो फिशिंग होगा, ये सब प्राइमरी में दिखेगा। जो इंडस्ट्री के अंदर हम मैन्युफैक्चर करते हैं वो सेकेंडरी सेक्टर में दिखेगा। टर्सरी सेक्टर वो सेक्टर होते हैं जस्ट लाइक सर्विसेज, जैसे आप अगर, अ, ड्राइव कर रहे हो, आप कुरियर बॉय का काम कर रहे हो, तो वो सब क्या हो गया, वो सब सर्विस सेक्टर के अंदर आ जाता है। और फाइनली क्वाटरनरी सेक्टर में क्या आएगा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। और इवन करके आंसर दे दिया करो, जो चीजें सपोज करो आपको नहीं पता है, अगर आपको आंसर करना है तो थोड़ा सा और इवन करके दिमाग लगा लिया करो, आराम से आप आंसर कर लोगे। ये बताइए, right to move freely throughout the territory of India is a fundamental right under which of the following article? किस आर्टिकल के अंदर आपको दिया गया है, कहां पे दिया गया? बिल्कुल सही, आर्टिकल 19 के अंदर दिया गया है। अच्छा, आर्टिकल 14 जो है ये किस किस को मिला हुआ है? ये सिर्फ इंडियंस को मिला हुआ है या एलियंस को भी मिला हुआ है? एलियंस इन द सेंस कि कोई भी फॉरेनर जो होते हैं वो हमारे एलियंस होते हैं। तो आर्टिकल 14 किसको मिला हुआ है? किस क्वेश्चन में नोट पूछा था? अच्छा, 45 में, वो थोड़ा सा उसके आंसर में फिर मेरे ख्याल से उसमें प्रॉब्लम था। कोई नहीं, आप समझ तो गए ना चीजें। आर्टिकल 14 के बारे में बात कीजिए। आर्टिकल 14 जो है ये किसके किसके, आर्टिकल 14 नहीं नहीं देखो आर्टिकल 14 जो है ओनली सिटीजन्स को नहीं, ये सबको मिला हुआ है। आर्टिकल 14 क्या है? Equality before law, equality before law, equal protection law. अगर आर्टिकल 19 की बात करें तो ये ओनली सिटीजन्स को मिला है। आर्टिकल 21 की बात करें जिसके अंदर life, right to life and personal liberty की बात की गई है, तो ये भी हर एक इंसान को मिला, मिला है, सिर्फ इंडियंस को नहीं मिला है। ठीक है, आगे चले। 24 के अंदर एक्सप्लॉयटेशंस की बात की जाती है। अब 24 साल से कम के बच्चे को वहां पे एम्प्लॉय नहीं कर सकते, 14 साल से कम के बच्चे को फैक्ट्रीज में। Which of the following metal is the most ductile metal? सबसे लचीली धातु कौन सी है इसमें? टिन, गोल्ड, कॉपर, एल्यूमिनियम। 47 का आंसर दीजिए, सबसे लचीली धातु कौन सी है इसमें?
इस आंसर के हिसाब से क्या होगा? गोल्ड। अगर पूरे के पूरे पीरियडिक टेबल में आपसे पूछा जाए तो सबसे लचीली धातु कौन सी होगी, तो वो कौन सा होगा? वो होगा प्लेटिनम। हालाँकि कुछ जगह आपको ये देखने को मिलेगा प्लेटिनम बहुत हार्ड होता है, लेकिन प्लेटिनम जो होता है इससे भी ज्यादा लचीला यहाँ पे देखने को मिलेगा। चलिए मोस्ट रिएक्टिव मेटल के बारे में आपसे पूछा जा रहा है कि इन चारों में से सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन सा है, बताइए। मोस्ट रिएक्टिव कौन सा होगा? इन चारों में से सबसे ज्यादा मोस्ट रिएक्टिव कौन सा होगा? कॉपर होगा, कैल्शियम होगा, आयरन होगा, जिंक होगा, क्या होगा सबसे ज्यादा? नहीं, कॉपर नहीं होगा। सबसे ज्यादा क्या होगा? कैल्शियम होगा, जो कि सबसे ज्यादा रिएक्ट करेगा यहाँ पे। अगर यहाँ पे कार्बन, क्लोरीन इन सब की बात होती तो वो इससे ज्यादा रिएक्टिव होता। Which Indian received the Nobel Peace Prize after Mother Teresa? अब मदर टेरेसा की बात करें ना, बेसिकली थी ये आयरलैंड की रहने वाली थी, लेकिन इन्होंने बाद में इंडियन सिटीजनशिप ले लिया था। तो बताइए कि मदर टेरेसा के बाद किसको मिला था? बिल्कुल सही, क्या होगा? कैलाश सत्यार्थी को मिला था। क्या बात है, बिल्कुल सही। चलिए आपका सेशन खत्म हो गया, ये क्वेश्चंस थे। आई होप आपको सेशन पसंद आया हो। और 1:15 पे हम आपके साथ दोबारा आएँगे, और आज भी सोलर सिस्टम से ही रिलेटेड क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चंस के लेवल थोड़े से, अ, ज्यादा मैंने बढ़ा दिए थे। कल बहुत ज्यादा बेसिक का क्वेश्चन था, आपको ज्यादा मजा नहीं आ रहा होगा। तो मिलते हैं दोबारा 1:15 पे, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।